गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, ये मेरा डक फार्म है और सुबह सुबह का समय है। अभी मैंने जब अपने डक फार्म से अपने बतख को सारे बाहर निकाले, उस समय दोस्तों देखिए मेरे हाथ में एक मादा बतख है जो मरी पड़ी है। और दोस्तों कैसे ये बतख मर गई है मैं इस वीडियो में आपको बताता हूं। दोस्तों आपने हमेशा देखा होगा, अगर duck Farming कर रहे हैं तो आपको आप भी इस चीज़ को नोटिस किए होंगे कि कभी-कभी हमारी जो मादा बतख होती है जो अंडे पे होती है वो रात में कभी-कभी मरी हुई मिलती है हमें। तो दोस्तों ऐसा इसलिए होता है कि दोस्तों देखिए बहुत सारे जो नर बतख होते हैं जो नर बतख होते हैं ये ये लोग जब अंडा पे बैठी हुई रहती है, अंडा देने के लिए जब बैठी होती है लेइंग के लिए, तो उस समय ये लोग बहुत क्रिटिकल कंडीशन में होती है और उस समय बहुत सारे नर बतख इन लोगों के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करते हैं, जिसके कारण इन लोग का वो समय जान चल जाता है। दोस्तों एकदम ये रियलिटी है। अब मैंने देखा है, देखिए ये पू, पूरा हेल्दी बतख है, इसमें कोई बीमारी नहीं थी। इसका आप आँख देख के पता कर सकते हैं। देखिए ये बहुत ही हेल्दी बतख था, इसका वेट भी बहुत अच्छा है। और देखिए इसका रीजन, इसको मैंने ये इसलिए पहचानता हूँ इसलिए कि ये जो आप देख रहे हैं पैर इसका जो सीधा है, ये सीधा पैर होने के कारण से ही ये पता चलता है कि ये अंडे पे थी। और दोस्तों इसका जो अंडा होता है, अंडा यहाँ पे फंस जाता है, जिसके कारण इसकी मॉर्टलिटी हो जाती है। दोस्तों ये हम लोग बचा नहीं पाते हैं। तो दोस्तों इसका अगर आप पूछिएगा उपाय, तो यही उपाय है कि आप कुछ अपने नर बतख को कम कर सकते हैं। लेकिन मैंने भी बहुत नर बतख अपना कम किया है, लेकिन फिर भी अगर आपको फर्टाइल अंडा चाहिए तो आपके फार्म में नर बतख रखना ज़रूरी होता है, जिसके कारण कभी-कभी इस तरह का आपको सिचुएशन देखने को मिलता है। तो दोस्तों बस इस वीडियो में, इस छोटे से वीडियो में मैं आपको यही जानकारी देना चाहता था कि दोस्तों देखिए अगर duck Farming कर रहे हैं और इस तरह का सिचुएशन है आपके फार्म में भी, तो इसका प्रॉब्लम बस यही है, कुछ नर बतख होते हैं जो इनको मार देते हैं। बाकी अगर आप चाहें तो अपने नर बतख को अपने फार्म में थोड़ा सा अलग बाड़ा में बना के रख सकते हैं। और इस तरह का कभी भी आपके फार्म में कोई आ, ये बर्ड अगर कोई मरे तो आप इसको ज़मीन में गाड़ सकते हैं। दोस्तों आ, बस ये छोटे से वीडियो में आपको मैं यही जानकारी देना चाहता हूँ था कि दोस्तों duck Farming में ये सारी चीज़ें हमेशा देखने को मिलती है। तो यही फार्मिंग का नियम है। तो thank you दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, धन्यवाद इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। नमस्कार।